नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kurkuri bhindi। भिंडी को ना लेडी फिंगर भी कहते हैं, ओकरा भी कहते हैं। एकदम kurkuri bhindi आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। देखिए भिंडी एक ऐसी सब्जी है ना, बच्चे हो या बड़े, हम सभी खाना इसे पसंद ही करते हैं। पर आज जो मैं बताने जा रही हूँ ना, इसे खाने में आपको बहुत मज़ा आएगा। इसे पेट तो नहीं भरेगा, पर ठीक है, कभी-कभी ये खाना भी बहुत ज़रूरी है। रोटी के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगती है। यहाँ अगर आपने दाल चावल बना लिया है ना, तो उसके साथ भी आप ले सकते हैं। उसके लिए चाहिए आपको 300 ग्राम भिंडी। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। भिंडी के दोनों तरफ हम हल्के हल्के डंठल निकाल कर इसे हमें देखिए एक भिंडी के आपके आपको चार टुकड़े करने। देखिए इस तरह से एक भिंडी को बीच से काट कर चार टुकड़े कर ले, इतना पतला पतला काटना है। उसके बाद ये जो कटी हुई भिंडी है एक बाउल में इस तरह से डाल दे। और आप देख सकते हैं भिंडी है ना गीली नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखेगा। पहले से ही पानी से अच्छे से वॉश करके इसे कपड़े से पोंछ लेना है। उसके बाद इसके अंदर डाल देना है एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर डाल देना है भुना ज़ीरा पाउडर, दो चम्मच जितना चावल का आटा यानी कि राइस फ्लोर, और एक चम्मच बेसन डाल देना है। अब अच्छे से इसे मिला लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने मिला तो लिया है, पर भिंडी पर सारी चीज़ें हमें अच्छे से नहीं चिपकी है। तो अच्छे से चिपक जाए उसके लिए आपको थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल करना है। देखिए पानी है ना आपको ज़्यादा नहीं डालना है, बस लगभग एक से दो चम्मच या दो से तीन चम्मच जितना, भाई ये सारी भिंडी के अंदर सब चीज़ें चप चिपक जाए इतना ही आपको पानी डालना है। तो लगभग एक से दो या दो से तीन चम्मच जितना ही इस्तेमाल होगा। बस देखिए सारी चीज़ें भिंडी पर अच्छे से चिपक गई है। अब बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। गैस को ऑन कर ले। कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने रख दिया है। जब ये खूब अच्छा तेल गरम हो जाए ना तो एक एक करके इस तरह से भिंडी डालते जानी है और ये एकदम kurkuri हो जाए तब तक आपको इसे फ्राई यानी कि तल लेना है। ये kurkuri bhindi बनाना बहुत ही आसान है। जैसे देखिए हम सारी सब्जियां बनाते हैं ना तो रोटी के साथ खाते तो पेट भर जाता है, पर ये ऐसी नहीं है। आप इसे सूखी सब्जी के तौर पर बना सकते हैं साइड में, जैसे कि दाल चावल बना लिए तो साइड में ये बना लीजिए, या फिर कभी थोड़ी बहुत सब्जी कम पड़ जाती तो ये, या फिर स्टार्टर के तौर पर बच्चों को दीजिए, वो भिंडी खा भी लेंगे, हेल्दी भी है और साथ ही साथ उन्हें मज़ा भी आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम ये kurkuri हो जाए ना तब तक आपको इसे तल लेना है यानी कि फ्राई कर लेना है। इसी तरह से प्लेट पे निकाल ले और आमचूर का पाउडर डालना बिल्कुल ना भूलें, इससे काफ़ी चटपटा स्वाद आता है। तो लीजिए तैयार ये बहुत ही मज़ेदार सी kurkuri bhindi। गर्मा गर्म रोटी के साथ भी खाएंगे ना तो भी ये बहुत मज़ेदार लगती है। ट्राई कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.